CriminalProcedureInvestigationBill, तो ये जो नया कानून है उससे एजेंसी को ताकत मिलेगी, अच्छी बात है, ज़्यादा शक्ति मिलेगी। ज़्यादा यानी कितनी? देखो, आप पुलिस को राक्षस बनाने जा रहे हो, शैतान बनाने जा रहे हो, तो उससे अच्छा है कि आप मार्शल लॉ ही लगा दो, मार्शल लॉ ही लगा दो, कोई बात नहीं। कानून में कुछ प्रावधान है। आप इस कानून के नए कानून जो कहता है कि जो क्रिमिनल्स है उसके बायोलॉजिकल सैंपल्स लिए जाएंगे, अच्छी बात है, ठीक है। अपराधियों के रेटिना स्कैन हो सकता है, उसकी तस्वीर रेटिना के साथ साथ फुटप्रिंट्स, हाथों के फिंगरप्रिंट्स सब लिया जाएगा, ये सब कुछ ठीक है। मतलब पुलिस जो चाहे उनकी मर्जी, चाहे हार्डन क्रिमिनल हो, चाहे रामगोपाल जी यादव हो, चाहे जया बच्चन जी हो, चाहे हम हो, आप हो,
संजय जी प्लीज एड्रेस समाप्त कीजिए आप, प्लीज समाप्त कीजिए,
तो सबको आप एक तरह से पुलिस स्टेट बनाने जा रहे हो। संविधान में कहा है कि किसी को भी उसके खुद के खिलाफ गवाही के लिए फोर्स किया नहीं जा सकता।
प्लीज समाप्त कीजिए।
सेक्शन 20 के अनुसार हर नागरिक को चुप रहने का अधिकार है, उसे किसी के खिलाफ बयान देने के लिए फोर्स नहीं कर सकते।
संजय जी प्लीज समाप्त कीजिए।
नार्को, ब्रेन मैपिंग, इसी तरह से दूसरे किसी भी साइंटिफिक टेस्ट की भी आप उसके दायरे में नहीं आ सकती।
धन्यवाद संजय जी, धन्यवाद।
उसे कारण मई 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने नार्को टेस्ट को भी गैर कानूनी कहा था।
नहीं नहीं प्लीज, टाइम जो अलॉटेड टाइम है उससे ज्यादा टाइम दिया अलॉटेड टाइम से, प्लीज कंक्लूड, समाप्त कीजिए आप।
संविधान कहता है सर हमारा फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात कर नहीं, मैं गृहमंत्री जी का आभारी हूं, मैं उनका भाषण सुन रहा था लोकसभा का।
धन्यवाद,
गृहमंत्री जी ने कहा है कि government will do everything to ensure that there is no misuse of the law. इस कानून का मिसयूज नहीं होगा, यह आपने आश्वस्त किया है।
धन्यवाद संजय जी, संजय जी धन्यवाद। Please
लेकिन क्या आपने आश्वस्त किया है, लेकिन क्या हमारे आंख में आंख डालकर आप बोल सकते कि कानून का मिसयूज नहीं होगा, नहीं हो रहा है? लेकिन अब एक बड़ा सवाल इस देश में और समाज में पैदा हुआ है कि अपराधी कौन है, क्रिमिनल कौन है जो आपको विरोध करेगा, जो आपको सवाल पूछेगा, आप उसको क्रिमिनल मानकर चल रहे हो। यहां बैठी हुई हर व्यक्ति यहां आपके लिए अपराधी है।
please address the chair,
अब जो नया, अब तो <laughs> हाँ, तो गड़बड़ी आपकी भी है, देख लेंगे कौन गड़बड़ी करता है।
please address the chair. Sanjay Raut ji please address the chair. Sanjay ji please, please Sanjay ji address, Sanjay ji please address chair.